वेलकम तू माई चैनल कैसे हैं आप सब लोग अच्छे होंगे तो आज मैं बनाने जा रही हूं आलू के पकोड़े वह भी एक डिपन स्टाइल में तो यहां मैंने बेसन ले लिया है और बेसन में मैंने अनमाक मेर्च हल्दी थोड़ी सी थोड़ा जेरा पाउडर और धनिया यहां मैंने बेसन का घॉल बना लिया है और यह जो आलू को मैंने कद्दू करके रखा है यह मैं बेसन में एड़ कर दूँगी और अच्छे से हम हाथ के साथ ही मिक्स कर लेंगे इसको जितन देज हम आलू को बेसन के साथ मिक्स करेंगे हम ओयल को घरम होने के लिए रख देंगे तांकि जो हमारा ओयल हो अच्छे से घरम हो जाए तो यहां आलू रूब बेसन अच्छे से मिक्स हो गया है और ओयल हमारा गरम हो गया है तो चलिए अब बनाते हैं पकोडे तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पकोड़े को फ्राई करेंगे यहां पर जब आप पकोड़े ओयल में एड़ करोगे तो आप जो बैस की प्ले में उसको आप हाई कर देंगे अगर आप इस तरीके से आलू के पकोड़े बनाओ वे तो पकोड़े बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और बच्चों को तो आलू के पकोड़े बहुत ही पसांत होते हैं और अब नब के तुझी फेवरेट हैं तो पकोड़े वह अच्छे से फ्राई हो गए हैं और रफन पकोड़े को प्लेट में निकाल लेंगे इसी तरीके से हम अपने सारे पकोड़े उनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे यहां पर हमारे पकोड़े बनके बिल्कुल तयार हैं यह बहुत रिस्पी बनते में तो चलिए में अब चुप से पहले अबीनाफ के लिए technique कर्ते हैं तो यहां पर मैंने प्लेट में शूआ में होधा और एक घर से बने वी कि इंधी ही चेटनी तो मैं सबसे बढ़ी आविनप को दूंगी विचारा कपसे वेट कर रहा है कि कोकोड़े जल्दी से बन जाए उसके तो फीवरेट आई है तो चलिए देखे आविनप को चले चलो टेस्ट इट खा के बताओ कैसा है सोस पर सब्सक्रणा लादे कोड़ना की बहरी डिवरेग है तो सब्सक्राइ पू क्लाकार सब्सक्राइब है है तो उसम्हणा हैे जो इसम्हार जाएग कोड़ना जर बनाए나 नल्दी बनाएं..? टीशू टीशू ले लो ना मैं देती हूँ चलो पहले वह वाली चटनी के साथ टेस्ट करके बताओ मस्त है मज़ा गया फेवरेट आलू के पकोड़े प्याज के खाने या नहीं खाने चलो फिर बाई करो सबको बोलो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना चैनल को लाइक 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 और सब्सक्रा